हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका STUDY247 में। आज हम लोग Tripura GK के ऊपर कुछ सवाल आपके सामने प्रस्तुत कर रहे हैं। ये सवाल एग्जाम में हर साल पूछे जाते हैं। हर एक एग्जाम जो त्रिपुरा कंडक्ट कराती है उस एग्जाम में ये सवाल पूछा ही जाता है। ये सवाल खास करके जो त्रिपुरा के कस्टम्स है, ट्राइब्स है, उनके जो कल्चर है, उन सब के बारे में, तो ऐसा सवाल हर एक एग्जाम में दो या तीन पूछा जाता है। तो आज के इस वीडियो में हम ऐसे जितने भी सवाल हो सकते हैं, त्रिपुरा के रिचुअल हो, कस्टम हो, ट्राइब्स हो, उनकी जो कल्चर है उसके बारे में हो, तो ये सारे क्वेश्चंस, प्रोबेबल क्वेश्चंस और जो क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, ऐसे सवाल को हम इकट्ठा करके आपके लिए प्रस्तुत कर रहे हैं। अगर आप इस वीडियो को अच्छे से देख लेंगे तो ऐसे जो भी सवाल Tripura culture and custom related पूछे जाते हैं, आप हंड्रेड परसेंट इस सवाल को सॉल्व कर सकते हैं। तो आपको जो करना होगा वो आपको अंत तक इस वीडियो को देखना होगा और साथ ही साथ आप लोगों को हमारे चैनल को और साथ ही साथ आप लोगों को हमारे चैनल की जो सब्सक्राइब बटन है उसको क्लिक करके रखना है, ताकि आगे चल के जो भी वीडियो हम लाए वो आपके लिए इजीली अवेलेबल हो। तो शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। पहला जो सवाल है, the main festival of Chakma tribe. Tripura की जो चकमा कम्युनिटी है, ये एक ट्राइब है, कुल नाइनटीन ट्राइब है, उनमें से एक ट्राइब है चकमा। तो इनकी जो मेन फेस्टिवल है उसका नाम क्या है? तो यहाँ पे ऑप्शंस दिया गया है बिहू, बीजू, केर, रासा। तो इसकी जो सही जवाब है इसका है option B, Biju festival. Anokia, Tandugia and Mangala belongs to which major tribal group of Tripura. ये जो तीन नाम है ये कौन सी मेजर ट्राइबल ग्रुप के अंदर में आता है? यहाँ पे ऑप्शन है चकमा, जमातिया, हलम एंड रियांग। तो correct answer is option A, Chakma. This puja is performed within a specially marked boundary to ward off all dangers. Name it. एक ऐसी पूजा किया जाता है जो एक स्पेशल बाउंड्री बनाया जाता है और उसी के अंदर में इस पूजा का पालन किया जाता है ताकि कोई भी डेंजर हो उससे जो जितनी भी जनजाति है, जितने भी लोग हैं वो बच सके। तो इस पूजा का नाम क्या है? तो इस पूजा का नाम है option D, Ker Puja. What are Hiknanani and Kaijagnani in the tribal society? Tribal जो सोसाइटी है, ट्राइबल जो समाज है, उस समाज में, सोसाइटी में जो दो टर्म का इस्तेमाल किया जाता है, उन दो टर्म का नाम है हिकनानानी एंड काइजगनानी। ये दो नाम जो है ये किस चीज़ का रिप्रेजेंट करता है? यहाँ पे ऑप्शन है marriage custom, gods and goddesses, types of houses, types of dress. तो ये जो दो नाम है ये एक्चुअली एक मैरिज कस्टम के बारे में बात करता है। The first postal stamp on the cultural life of the Reang of Tripura was released on. पहला रियांग की जो कल्चर है उसका कल्चर के बारे में एक पोस्टल स्टाम्प में पब्लिश किया गया। वो पोस्टल स्टाम्प कब रिलीज हुआ? तो ये रिलीज हुआ 30 अप्रैल 1991 को। Maimita a folk tribal dance from Tripura is related to. Maimita एक ट्राइबल डांस है जो कौन सी फेस्टिवल या रीजन के लिए डांस को किया जाता है। यहाँ पे ऑप्शंस है harvesting festival, driving away of insect, coronation of Maharaja, hunting of deer. तो इस डांस का परफॉर्म किया जाता है हार्वेस्टिंग फेस्टिवल में। ये वाला सवाल जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है ये सवाल, तो आपको इस सवाल को ध्यान में रखना है, अच्छे से याद रखना है। माइमिता जो एक डांस है खास करके हार्वेस्टिंग फेस्टिवल के लिए किया जाता है। Garia Puja is performed in which Bengali month of the year? Garia Puja जो है वो बंगाली कौन सी मंथ में मनाया जाता है? वैशाख, चैत्र, श्रावण, ज्येष्ठ। तो इसकी जो सही जवाब है वो है option A Vaisakh. Where is the rock cut gigantic image of Ganesh found in Tripura? Tripura में रॉक के ऊपर कट करके एक बहुत बड़ा गणेश की मूर्ति बनाया गया है, पाया जाता है ये मूर्ति। ये कहाँ पे पाया जाता है? ये जो गणेश की मूर्ति है इसको पाया गया उनकुटी में। उनकुटी एक डिस्ट्रिक्ट है अभी, लेकिन ये एक्चुअली उनकुटी एक पहाड़ है, कैलाशहर सब डिवीजन है, उस सब डिवीजन के अंदर में आता है। वहाँ पे कई सारे मूर्तियों को बनाया गया है रॉक कट करके, तो उनमें से गणेश की एक मूर्ति है जो बहुत बड़ी मूर्ति है, उसी को यहाँ पे कहा गया है gigantic image of Ganesh. Who has been conferred the first Atal Bihari Vajpayee LTA by the Tripura government? Tripura government के द्वारा पहली बार कौन सी व्यक्ति को अटल बिहारी वाजपेयी LTA award से नवाजा गया? तो वो पर्सन है option D Thanga Darlong. The Sardar यानी chief of which tribe was known as Royaja? Royaja एक ट्राइबल चीफ के बारे में बात करता है या ट्राइबल चीफ का नाम रखा गया है जो एक सरदार हुआ करते थे। तो त्रिपुरा में हमने देखा कितने ट्राइब है, कुल 19 ट्राइब है। उन 19 ट्राइब में से कौन सी ट्राइब के जो चीफ या सरदार थे उनको रोयाजा कहा गया है? तो ऑप्शन है यहाँ पे चकमा, रियांग, जमातिया एंड नोआतिया। तो इसकी जो सही जवाब है वो है option D Noatia. Which of the following is not a traditional cuisine of Tripura? नीचे दिए गए चार नाम में से कौन सा त्रिपुरा के ट्रेडिशनल जो खाना होता है उस खाने में नहीं आता है? यहाँ पे मुईबोरक, मोसडेंग, भांगुई, बिंददोल। यहाँ पे जो ऑप्शन है, option A Muiborok, option B Mosdeng, option C Bhangui, option D Bindalo. तो यहाँ पे देख सकते हैं हम ये जो तीन नाम है ये तीनों ट्राइबल जो ट्रेडिशनल जो खाना होता है उसका नाम है, लेकिन ऑप्शन डी जो है वो त्रिपुरा के जो ट्राइबल ट्रेडिशनल खाना है उसमें नहीं आता है। तो ऑप्शन डी होगा इसका सही जवाब। Which tribe in Tripura have the largest population? कौन सी त्रिपुरा के जो ट्राइब है ना, उन 19 ट्राइब में से सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन किस ट्राइब का है? ये वाला सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा भी गया है एग्जाम में। आपको इस सवाल का जवाब अच्छे से ध्यान में रखना है। इसकी जो सही जवाब है वो है option B, Tripuri community. Tripuri community को जो लोग है वो त्रिपुरा में सबसे ज़्यादा है। उसके बाद सेकेंड पोजीशन में जो लोग है वो है रियांग। तो इस सवाल का सही जवाब होगा option B, Tripuri community. Bru tribe an indigenous tribe is recognised under which of the following categories in Tripura? Bru tribe जो एक इंडिजिनस ट्राइब है उनको त्रिपुरा की कौन सी कैटेगरी में रिकॉग्नाइज किया गया है? तो इसकी जो सही जवाब है वो है particularly vulnerable tribal group. Taithung was the name of, Taithung एक वर्ड है या एक नाम है, ये कि नाम किस चीज को डिनोट करता है? यहाँ पे ऑप्शन है tribe of Tripura, mountain range in Tripura, slavery system prevailed in Tripura, tribal dance of Tripura. तो ये जो ताइथुंग है ये एक स्लेवरी सिस्टम था, जो स्लेवरी सिस्टम को इन त्रिपुरा के जो लोकल लैंग्वेज है में उसको ताइथुंग कहा जाता है। तो इस स्लेवरी सिस्टम को बंद किसने करवाया था? इसकी जो सही जवाब है आप नीचे कमेंट सेक्शन में हमें बताएंगे। त्रिपुरा के एक राजा थे जिन्होंने इस स्लेवरी सिस्टम को बाद में बंद करवा दिया था। उस राजा का नाम आप नीचे कमेंट सेक्शन में हमें बताएंगे। बढ़ते अगले सवाल की तरफ। घर चुक्ति tax was collected from the, घर चुक्ति टैक्स जो है वो कलेक्ट किया जाता था किस लिए या किस चीज के लिए कलेक्ट किया जाता था? यहाँ पे ऑप्शन है tribes who practice jhum cultivation, peasants who practice settled agriculture, Jiratiyas prajas, Misings. तो इसकी जो सही जवाब है वो है ऑप्शन ए, यानी tribes who practice jhum cultivation. जो ट्राइब जूम कल्टीवेशन से जुड़े हुए थे उन्हीं लोगों से यह टैक्स कलेक्ट किया जाता था, जिसका नाम था घर चुक्ति tax. Boro paddy grow during, Boro paddy एक क्रॉप है जिसको ग्रो किया जाता है किस सीजन में? यहाँ पे ऑप्शन है विंटर, मानसून, समर, स्प्रिंग। तो इसकी जो सही जवाब है वो है ऑप्शन ए, विंटर सीजन में। Hoihuk dance belongs to which major tribe group of Tripura? Hoihuk dance कौन सी ट्राइब के कम्युनिटी के द्वारा किया जाता है? यहाँ पे ऑप्शन है चाकमा, जमातिया, हलाम एंड रियांग। तो राइट आंसर है इस सवाल का ऑप्शन सी, हलाम। हलाम जो कम्युनिटी है इन कम्युनिटी के द्वारा ये जो होईहुक डांस है इसको परफॉर्म किया जाता है। ये भी एक फेस्टिवल डांस है, यानी हार्वेस्टिंग टाइम पे इस डांस का परफॉर्म किया जाता है। Which puja is related to Hojagiri dance? नीचे चार ऑप्शन दिया गया है, गरिया, माइलुमा, हालुम, तुईफा। तो इन चार में से कौन सा पूजा के टाइम पे हजागरी डांस का परफॉर्म किया जाता है? पहली बात तो है ये होजागरी डांस कौन सी ट्राइब की है, तो ये होजागरी डांस रियांग कम्युनिटी जो है इनकी डांस है। तो इस कम्युनिटी के द्वारा इस हजागोरी डांस का परफॉर्म किया जाता है। कब ये? ये माइलुमा के टाइम पे। माइलू का, माइलुमा का मतलब क्या है? माइलुमा का मतलब है धन की देवी, यानी लक्ष्मी जी की पूजा किया जाता है और उसी के साथ साथ ये होजागोरी डांस की परफॉर्म भी किया जाता है। ये भी हार्वेस्टिंग डांस है। Sangria belongs to which of the major group of tribe? Sangria जो है वो कौन सी मेजर ट्राइब के अंदर में आता है? चाकमा, जमातिया, हालाम एंड मॉग। तो right answer is option D Mog. Chempreng is, Chempreng का मतलब क्या है? चेम्प्रेंग जो है ये एक इंस्ट्रूमेंट है। चेम्प्रेंग से ये जो ट्राइबल कम्युनिटी है उन ट्राइबल कम्युनिटी का एक इंस्ट्रूमेंट का नाम है Chempreng. Bamboo dance belongs to which of the major tribe group of Tripura? Tripura में एक ट्राइब ग्रुप है जिन लोगों के द्वारा ये बैम्बो डांस का परफॉर्म किया जाता है। ये त्रिपुरा में जितने लोग हैं वो शायद देखे होंगे इस डांस को परफॉर्म करते हुए। तो इस बैम्बो डांस का परफॉर्म किया जाता है मिजू कम्युनिटी के द्वारा। ये खास करके जो त्रिपुरा के जम्पुई हिल है, जो त्रिपुरा के हाईएस्ट पीक माना जाता है वेतलिंगसिप, उस हिल रेंज का पार्ट है। तो उसी जम्पुई हिल रेंज में ये मिजू कम्युनिटी का सबसे ज़्यादा सेटलमेंट देखा गया है। साथ ही साथ अगरतला के कुछ कुछ साइड में भी ये मिजू कम्युनिटी पाया जाता है। तो इन्हीं लोगों के द्वारा इस बैम्बो डांस का परफॉर्म किया जाता है। After how many days of Kharchi Puja Ker Puja is celebrated? कितने दिन के बाद केर पूजा सेलिब्रेट किया जाता है खर्ची पूजा खत्म होने के बाद? तो इसकी जो सही जवाब है ऑप्शन ए 14 डेज, यानी खर्ची पूजा खत्म होने के 14 दिन बाद केर पूजा का सेलिब्रेशन किया जाता है। Under which sub tribe Darlong community was introduced in the list of the ST in Tripura? Darlong community जो है ये एक सब ट्राइब है। इस सब ट्राइब को एक मेजर कम्युनिटी के या मेजर ट्राइब के अंडर में रखा गया है, वो कौन सा है? यानी इसकी जो डिटेल में हम बात करें तो ऐसा है कि त्रिपुरा में कुल 19 ट्राइब है जो मेजर ट्राइब है, उनमें से कुछ सब ट्राइब भी है। तो ये जो डारलोंग कम्युनिटी है इसको सब ट्राइब कहा गया है, यानी मेजर ट्राइब में इसको नहीं गिना जाता है। तो ये एक मेजर ट्राइब के अंदर में रखा गया है, वो मेजर ट्राइब कौन सा है? ऑप्शन है जमातिया, रियांग, कुकी और त्रिपुरी। तो यहाँ पे जो सही जवाब होगा इसका वो है ऑप्शन सी कुकी कम्युनिटी। यानी कुकी कम्युनिटी के जो लोग हैं उनके रहन सहन, उनके खान पीन, उन, उनके जो कल्चर है, Rituals है, उनके साथ लगभग मैच हो जाता है इस डारलोंग कम्युनिटी का। इसीलिए इसी सब ट्राइब ग्रुप को कुकी जो मेन ट्राइब है उसके अंडर में रखा गया है। What does Lebang means in Lewang Bomani dance? Lewang Bomani एक डांस है जिसके नाम में ये जो लेवांग आता है, इस लेवांग का मतलब क्या है? यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है festival, community, colourful insect and wealth. तो इसकी जो सही जवाब है वो है ऑप्शन सी कलरफुल इंसेक्ट। यानी लेबांग बोमानी डांस जो है ये कलरफुल एक इंसेक्ट है, इसको पकड़ने के लिए इस डांस का परफॉर्म किया जाता है। तो लेवांग जो है वो है colourful insect. What Is Ujjayanta palace called in Tripuri language? Tripuri language में उज्जयंत पैलेस जो है उसको क्या कहा जाता है? तो correct answer is option B Nuyungma. तो आज के लिए ये वीडियो इतना ही। ये वीडियो बहुत ही हेल्पफुल है आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। इसके साथ साथ हमने त्रिपुरा के रिलेटेड और भी कुछ वीडियो डाल के रखे हैं, खास करके TTAADC के, खास करके त्रिपुरा के जो TTAADC है उसके रिलेटेड, त्रिपुरा जियोग्राफी के रिलेटेड। तो इनके लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप जाके देख सकते हैं। और अगर इस वीडियो को आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा तो आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, और अभी तक आप लोगों ने अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब का बटन क्लिक कर लीजिएगा। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching and best of luck for your exam.